तो हेलो फ्रेंड्स, मैं राहुल कुमार। आज के इस वीडियो में DOCUMENT VERIFICATION से रिलेटेड उसके बारे में स्टोरी बताएँगे, ठीक है, कि क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम क्रिएट किया जाता है और आपको लगता है कि नहीं, आपके पास जो DOCUMENT रहना चाहिए वो है, फिर भी आपको प्रॉब्लम वहाँ क्रिएट किया जा रहा है, तो आप क्या कर सकते हो उसके बारे में बताएँगे, ठीक है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, ठीक है। और कुछ भी जानकारी चाहिए Postal Assistant से रिलेटेड तो आप कमेंट कर सकते हो। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अभी एक चल रहा है मसला कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट का, क्योंकि जो नॉर्थ साइड है वहाँ के जो कैंडिडेट हैं अपने अपने स्टेट में अपने अपने डिस्ट्रिक्ट में बनवाने के लिए जा रहे हैं, तो वहाँ उनको उनका कहना है कि ऐसा कोई सर्टिफिकेट नहीं बनता है, ठीक है। और बहुत लोगों को उसका फॉर्मेट भी चाहिए, ठीक है। अगर आप फॉर्मेट चाहिए तो आप मेरे को व्हाट्सअप करना, व्हाट्सअप पे तो सेंड कर देंगे, ठीक। लेकिन बहुत ऐसे डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे बोला जा रहा है कि ऐसा कोई सर्टिफिकेट ही नहीं बनता। तो देखो एक्चुअल जो दिल्ली से परफॉर्मा आया है इन लोगों को चेक करने के लिए, उसमें कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट का कोई भी जिक्र नहीं है। साथ में मुंबई जीपीओ में जो DOCUMENT VERIFICATION हो रहा है वहाँ भी का, कोई कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट नहीं मांगा जा रहा, कोई डीओबी सर्टिफिकेट नहीं मांगा जा रहा, एसएलसी भी नहीं मांगा जा रहा है, ठीक है। जो परफॉर्मा है जो एग्जैक्ट दिल्ली से आया है उसके अकॉर्डिंग जो हमारा एजुकेशनल सर्टिफिकेट जो भी आपके पास ग्रेजुएशन लेवल का चाहिए, सिर्फ ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका क्रूशियल डेट है उसके बाद आपका हो। प्रोविजनल डिग्री है वो भी चलेगा, कहीं पे कुछ रोका नहीं जा रहा। दूसरा डेट ऑफ बर्थ जो है आपका टेंथ के सर्टिफिकेट से मैच करना है, ऐसा ऊपर से बोला गया है। तीसरा जो ओबीसी एससी एसटी सर्टिफिकेट है वो अगर आफ्टर क्रूशियल डेट है या उसमें कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो उसके रिगार्डिंग में भी बोला गया है कि एक ऑफिस मेमोरेंडम है उसके अकॉर्डिंग चलना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि तुमको छांट दिए, तुम ऐसा हो वैसा हो निकल जाओ, या एससी का सर्टिफिकेट है। ईडब्ल्यूएस के लिए भी बोला गया है कि ईडब्ल्यूएस का जो फाइनेंशियल ईयर है इक्कीस बाईस होना चाहिए और जो सर्टिफिकेट है वो बाईस तेईस का होना चाहिए। तो बहुत लोगों का ऐसा लगता है कि कुछ जगह है तो उसमें क्रूशियल डेट लिख दिया है कि आठ दस दो हज़ार बाईस का मेरे को ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं। ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट एक फाइनेंशियल ईयर का बनता है, आपका उस फाइनेंशियल ईयर के आना के अंदर आना चाहिए। अगर है तो आप जो भी आपको इधर रिजेक्ट करने का कोशिश करेगा उससे आप लड़ सकते हो और जीत आपका ही होगा, ठीक है। जो परफॉर्मा है अगर आपके पास नहीं है, आप चाहते हो कि आपको वो परफॉर्मा मिले, तो मेरा जो टेलीग्राम चैनल है उस पर आओ या फिर मेरे को कमेंट करो, हम कोशिश करेंगे आपको देने का, ठीक है। कि इसके अकॉर्डिंग ही ऊपर से ऑर्डर आया है कि आप ऐसे ही चेक करके जो भी कैंडिडेट है उसको ले सकते हो। तो ईडब्ल्यूएस हो गया, फिर पीडब्ल्यूडी के लिए जो एग्जैक्ट सर्टिफिकेट चाहिए या एक्स सर्विसमैन के लिए जो एग्जैक्ट सर्टिफिकेट चाहिए वो सब लगना है, ठीक है। उसमें कहीं भी जिक्र नहीं है वैलिडिटी सर्टिफिकेट का। अब ये लोग क्यों मांग रहे हैं पता नहीं, जबकि अदर स्टेट में validity caste validity certificate mostly Maharashtra में ही बनता है और अदर स्टेट में अभी तक हम भी हमारे स्टेट में भी एक दो बार हम अपना ओबीसी सर्टिफिकेट बनवाए तो कभी नहीं दिखा, तो अब पता नहीं। और पूछने की कोशिश भी की है, बहुत लोगों ने मैसेज भी किया, बहुत लोग डरे हुए भी हैं कि भाई हमारे यहाँ तो ये बोल ही नहीं रहा कि बनता भी है। तो आपको डरना नहीं है, डायरेक्ट आपको आके जब DOCUMENT VERIFICATION होगा तो पूछा जाएगा तो डायरेक्ट बोलना कि ये सर्टिफिकेट हमारे यहाँ नहीं बनता है और आप अपने स्तर से पता करवा लो, ठीक है। दूसरा कि जो हम लोग ऐसा बोलना कि हम लोग जो एसएससी का जो परफॉर्मा आउट किया गया था जब हम लोगों का सर्कल एलोकेशन के बाद जुलाई में फिल सर्कल एलोकेशन कर दिए थे, डिवीजन एलोकेशन, तो उसके बाद एक परफॉर्मा आया था जिसके अकॉर्डिंग कहीं भी कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट के बारे में कुछ भी नहीं बोला गया है, इसलिए हम लोगों ने भी बनाया भी नहीं है। अब जैसे कुछ लोग जैसे मुंबई वेस्ट या कौन सा डिवीजन या ईस्ट कोई भी डिवीजन ने ऐसा करा है कि जैसे आप को कंप्यूटर सर्टिफिकेट को ऐसा बोल रहा था कि मस्ट है, लाना ही लाना है, तो वैसा कुछ भी नहीं है। देखो आप मेनली जो है ना, आप जब फॉर्म फिल करे थे ना, जो एसएससी का फॉर्म फिल किए थे, उस टाइम अगर ये सब बात अगर आप, आपका आपके पास लिखा रहता तो ही लागू होता कि हाँ हम जैसे उस टाइम लिखा रहता कि आपको कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट लगेगा तो ही चलेगा। ऐसा नहीं है कि आप उस टाइम कुछ नहीं बोले और अभी आप बोल रहे हो कि कंप्यूटर सर्टिफिकेट चाहिए, तो वो सब कुछ भी नहीं होगा। आप मेनली जो दिल्ली से आया है पीडीएफ उस पर रिजिड रहना, ठीक है, और जीत आपका ही होगा। ज़्यादा दिक्कत होगा, ज़्यादा प्रॉब्लम करेगा, आपको लग रहा है कि आपका सारा सर्टिफिकेट सही है फिर भी आपको प्रॉब्लम किया जा रहा है, तो आप डायरेक्ट सर्कल ऑफिस में सीपीएमजी या सर या जो भी पीएमजी है या जो सर्कल ऑफिस में के हेड है, जो ओवरऑल महाराष्ट्र के हेड है, उनसे डायरेक्ट मिल सकते हैं, या दिल्ली आप डायरेक्ट डाक भवन जाके मिल लो, डाक भवन में कॉल कर दो। कॉल करने से कुछ नहीं होगा, लेकिन जाके वहाँ मिलना, ठीक है, तो उस बेसिस पे आपको कुछ दिक्कत नहीं होगा। अभी कुछ लोगों को का क्या हो रहा है कि वो ओबीसी सर्टिफिकेट जो है स्टेट लेवल का ही लेके जा रहे हैं, तो उनको तो भाई प्रॉब्लम करेगा ही, क्योंकि स्टेट लेवल का सर्टिफिकेट नहीं, स्टार्टिंग में ही जब हम लोग फॉर्म फिल किए थे उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का फॉर्मेट मांगा था, तो वो तो आपको चाहिए ही चाहिए, ठीक है। और सब जगह जितना भी, एक बात तो है कि जितना भी डिवीजन अभी DOCUMENT VERIFICATION करवा रहा है तो बहुत टाइम ले रहा है, ठीक है। एक एक तीन, मतलब सोचो कि तीन चार आदमी का DOCUMENT VERIFICATION करने में चार से पाँच छः घंटा लेता है, ऐसा चार आदमी तीन आदमी का, क्योंकि पता नहीं क्या बहुत दो तीन लेवल पे डॉक्यूमेंट को VERIFICATION वेरीफाई किया जाता है। एक तो नॉर्मल जो आपके पास, जिनके पास आप बैठेंगे, और एक जो सेकंड होगा और एक थर्ड फाइनल, ठीक है। उसके बाद आपको सब कुछ मेडिकल कहाँ क्या क्या करवाना है उसके बाद ही आपको मिलेगा। आज मुंबई जीपीओ में तीन से चार लोग आए थे DOCUMENT VERIFICATION में, तो मेरे को लगता है दस से ग्यारह बजे वो आए और उनको डॉक्यूमेंट वेरीफाई होते होते शाम का पाँच से छः बज गया। अब हो सकता है इस चीज़ में तेज़ी आए धीरे धीरे, ठीक है, क्योंकि जैसे इतना लेट होगा तो उनको भी थोड़ा प्रॉब्लम होता है जो DOCUMENT VERIFICATION करते हैं, तो थोड़ा और नंबर ऑफ जो चेक करने वाले हैं उसको बढ़ाया जाएगा। और मेडिकल से रिलेटेड है, जैसे कुछ लोग पूछ रहे हैं, जैसे कुछ ऐसा बोल रहा है भाई लोग जो भी आया था वो बोल रहा था कि भाई ग्रुप में ऐसा चल रहा है कि अगर डीओबी सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको निकाल दिया जाएगा, या फिर मेडिकल के लिए सात सात आठ आठ दिन लग रहा है जे हॉस्पिटल में, तो वैसा कुछ भी नहीं है। आज दिल्ली से ही एक लड़का सुबह सुबह मेडिकल के लिए गया और एक दिन में सब कुछ करवा लिया, बोला कुछ भी भीड़ नहीं था इसलिए हम एक दिन में सब कुछ करवा लिए। और फिर अब बचा है क्या कि कुछ जैसे दो तीन रिपोर्ट तो उसको मिल ही गया, मिल भी गया, और दो तीन रिपोर्ट बोला दो तीन दिन में मिलता है, मतलब उसमें टाइम लगता है ब्लड या और भी बहुत कुछ का, तो वो बोला वो जब हो जाएगा तो उसके बाद फिर सर्टिफिकेट मिलेगा, तब आके ज्वाइनिंग होगा। मोस्टली ज्वाइनिंग देखो हो सकता है दो तीन दिन में भी करवा दे, या रोजगार मेला के लिए भी आपको रखे कि ज्वाइनिंग लेटर रोजगार मेला में मिलेगा, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। यही कहना है कि अगर आप मुंबई जीपीओ या कहीं भी आप जैसे सेंट्रल सॉर्टिंग में भी आज DOCUMENT VERIFICATION हुआ तो वहाँ भी छः सात घंटा लगा दिया गया तीन लोगों का डॉक्यूमेंट चेक करने में, ठीक है। तो ऐसा ही चला। तो इसलिए मेरा यही कहना है कि अगर आप DOCUMENT VERIFICATION में आते हो, जैसे दस बजे एंट्री करते हो तो दस बजे से पहले आप अच्छे से खा लेना, उसके बाद DOCUMENT VERIFICATION के लिए आना। फिर मेरे को तो ऐसा लग रहा है अभी जो प्रोसेस देख रहे हैं उसी दिन आ, मुश्किल है आपको जे जे हॉस्पिटल जाने का, क्योंकि शायद तीन से चार बजे के बाद ओपीडी या क्या होता है वो बंद हो जाता है, शायद कंफर्म करके आपको बताएंगे। और जो मेडिकल के लिए गया उसका यही कहना था कि मेडिकल करवाना है अगर जल्दी तो सात से साढ़े सात आठ बजे वो हॉस्पिटल वो पहुँच जाए तो उसका जल्दी हो जाएगा। अगर जैसे ही लेट करेगा, क्योंकि नंबर बहुत, देखो आप तीन हज़ार लोग आए हैं तो मुंबई रीजन का जितना भी है आज चौदह सौ पंद्रह सौ लोग सबका बहुतों का जे जे हॉस्पिटल ही दिया गया। तो वो जैसा बता रहा था कि जो ब्लड चेक करने वाली थी उनको एक दिन में 200 लोगों का ब्लड का पूरा सैंपल लेना पड़ा, सिर्फ स्टूडेंट का। तो वो थोड़ा सा गुस्सा हुई कि अरे, तो वो उसका यही कहना है कि कोशिश करना मेडिकल के लिए जल्दी मतलब सुबह वाला टाइम करने का, ताकि तब आपका एक दिन में हो जाएगा, ठीक है। तो उसका तो एक दिन में हो गया। अब आप देखो, और जैसा कि वो बताया कि देखो सब कुछ नॉर्मल ही था, ठीक है, ऐसा कुछ भी मतलब दिक्कत नहीं हुआ। अगर एक दिन में मान लो ना आपकी एक दिन में अगर सब कुछ हो गया तो अगर दिक्कत का बात होता तो नहीं होता। तो अब बाकी बात अलग अलग दिन अलग अलग शायद डॉक्टर बैठते होंगे तो अलग अलग का मूड अलग अलग टाइप का रहता है, तो कुछ थोड़ा बहुत हो सकता है। लेकिन देखो सब कुछ नॉर्मल रहेगा। यहाँ DOCUMENT VERIFICATION में भी जो भी आया उससे हम यही पूछे कि जो आपको ग्रुप में जैसा आपको खुद समझ में लगता था कि अरे जो लोग DOCUMENT VERIFICATION के लिए बैठे हैं वो रिजेक्ट करने के लिए ही बैठे हैं, क्या सच में ऐसा होता है क्या? तो उसने कहा ऐसा कुछ भी नहीं है, सिर्फ लगता है। देखो एक्चुअल में होता क्या है, जैसे हम हम ही खुद ग्रुप अभी क्या बोल रहे हैं और हम क्या समझ रहे हैं, लेकिन आप जो सुनोगे आप कुछ और समझ जाओगे। तो फिर होता क्या है कि जब आप उस सिचुएशन में रहते हो, अनकंडीशनल सिचुएशन में, मतलब जहाँ पे आपको लगता है कि, कि क्या होगा नहीं होगा, तो वहाँ पे जैसे कोई पॉजिटिव भी कभी-कभी बोलता है तो आपको लगेगा कि वो नेगेटिव पॉइंट्स कुछ बोल रहा है, मतलब कोई दिक्कत होने वाला है। तो इस वजह से हम लोग कुछ गलत अ, समझ जाते हैं, तो जिससे हमको प्रॉब्लम होता है। तो देखो जो भी होगा सब कुछ आपके फेवर में होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, अगर आपके पास आपका मेन जो एजुकेशनल सर्टिफिकेट है उसमें कुछ प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम इन द सेंस ये नहीं कि अ, आपका नाम में थोड़ा बहुत ए बी सी डी कुछ इधर उधर है, तो उसके लिए तो पहले ही बताएँ कि एफिडेविट चाहिए तो उससे ठीक हो जाएगा। मतलब जैसे कि क्रूशियल डेट के बाद का है, जब आप ग्रेजुएशन जो कंप्लीट किए उसके बहुत दिन दिनों के बाद है, या फिर आपने जो रोल नंबर लिखा है वो बहुत बड़ा मिस्टेक हो गया है, या ऐसा कुछ, मतलब तो जाके उसको चांस मिलेगा आपको कुछ करने का, ठीक है। उसमें भी ऐसा नहीं कि आपको तुरंत रिजेक्ट कर देगा, वो आपका जेन्युइननेस चेक किया जाएगा कि हाँ फॉर्म फिल करने टाइम थोड़ा आपसे गलती हो गया था, इस वजह से ऐसा हुआ है। तो वहाँ पे भी आपको रिजेक्ट करने के लिए ऐसा नहीं कि वो रिजेक्ट के लिए बैठे, वो हम लोगों को लेने के लिए बैठे हैं, तो वो और उनका, लेकिन उनका काम है डॉक्यूमेंट चेक करना, तो वो चेक करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपके पास अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट का। ऐसा जरूरी नहीं कि फॉर्मेट एसएससी का ही हो, सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए। स्टेट का लाओगे तो आपको लौटाएगा ही लौटाएगा। उसके बाद मेरे को नहीं लगता कि और भी कुछ चीज़ों की जरूरत है, क्योंकि जो नोटिफिकेशन एसएससी ने जारी किया था उसके लिए बस इतना ही चाहिए। और अगर आप कहीं जाते हो तो वो कुछ अलग से माँगता है तो वो आपका इशू नहीं है, वो उसका इशू है, आप इसके लिए फाइट कर सकते हो। एक चीज़ है कि कास्ट वैल्यू, कास्ट सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट तो नॉर्मली है कि ओबीसी जब आप बनाने जाओगे या एससी बनाने जाओगे तो उस समय तो कास्ट सर्टिफिकेट लगता ही है, तो वो वाला सर्टिफिकेट ले लेना, ठीक है, तो आपका हो जाएगा। अब बात करते हैं जैसे जो कंफ्यूजन है आपने अटेस्टेशन फॉर्म, कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ये सब में थ्री सेट्स में, तो देखो क्या है कि थ्री सेट्स जो आपको बोला जा रहा है कि थ्री सेट्स आपको बनाना है, तो सबसे पहले तो अटेस्टेशन फॉर्म मैनुअली भरना है, ऐसा नहीं कि एक सेट भरे और तीन सेट दो सेट का जीरोक्स करा लिया, नहीं, तीनों सेट फिल करना है। उसके बाद जितना भी आपका एजुकेशनल सर्टिफिकेट है वो तीन कॉपी सबका जीरोक्स कराना, जितना भी आपका आधार कार्ड पैन कार्ड है उसका तीन कॉपी जीरोक्स कराना। और जो आपके पास, एक बार अच्छे से सुन लो फिर बाद में आप कमेंट मत करना, कि जो आपके पास कैरेक्टर सर्टिफिकेट और आइडेंटिटी सर्टिफिकेट है उसमें दो ही लोगों का साइन चाहिए। कैरेक्टर सर्टिफिकेट का जो एक पेज है उसमें दो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, तो ऊपर और नीचे आप उसको चाहो तो कट कर सकते हो, पहले एक जीरोक्स निकाल लेना, उसके बाद एक को कट करके दोनों पे अलग अलग गजेटेड ऑफिसर का साइन करवा लेना। गजेटेड ऑफिसर में चलेगा head master, ten plus two professor, कोई भी डॉक्टर गवर्नमेंट हॉस्पिटल का, ये सब चलेगा, सी एम ओ एम ओ जो भी है, ठीक है।
उससे करवा लेना। अगर आपके डीवी के कॉल लेटर में लिखा है कि आपका जो आइडेंटिटी सर्टिफिकेट पे वो अदर देन कैरेक्टर सर्टिफिकेट पे जो गजेटेड ऑफिसर है उसका होना चाहिए, तो आपको अलग गजेटेड ऑफिसर से आइडेंटिटी सर्टिफिकेट पे करवाना होगा। अगर नहीं लिखा है तो वही दोनों से इस पे करवा सकते हो। अब जो अटेस्टेशन का बात है, सेल्फ अटेस्टेड करना है, ठीक है, सारे डॉक्यूमेंट पे। अभी तो ये मुंबई जीपीओ में भी लिखा हुआ था गजेटेड, लेकिन सारे डॉक्यूमेंट पे सेल्फ अटेस्टेड करना है। सिर्फ गजेटेड ऑफिसर का साइन कहाँ चाहिए, आइडेंटिटी और नीचे। और आपको कुछ भेजा है, मतलब जैसे बहुत लोगों को ओथ ये वो, तो ओथ में कुछ साइन नहीं, आपका नाम हो गया सब ऑफिस में का जो हेड है वही सबका साइन होता है उसमें। और और लोगों को एक्सटेंशन से रिलेटेड पूछना है कि एक्सटेंशन कब लेना चाहिए, तो देखो सब कुछ आप पे डिपेंड है। आप DOCUMENT VERIFICATION करवा के भी ले सकते हो, क्योंकि DOCUMENT VERIFICATION होगा फिर मेडिकल होगा, उसके बीच आपको ज्वाइनिंग में थोड़ा सा टाइम लग रहा है पाँच से दस दिन, तो उस बीच आप लेटर लिख के दे सकते हो, या फिर आपको अगर मतलब अभी एक्सटेंशन चाहिए तो आप मेल कर दो, आ, मेल करोगे तो अगर वो देगा तो आपको रिप्लाई दे सकता है, ठीक है। नहीं तो अगर वो नहीं देगा तो आपको रिमाइंडर आपके घर पे एक लेटर भेजेगा कि आपको आना ही पड़ेगा, तो उसके अकॉर्डिंग आपको काम करना होगा, ठीक। तो और हाँ, बहुत लोग अभी भी पूछ रहे हैं कि मान लो दो चार दिन लेट हो गया तो कोई दिक्कत है क्या, कि कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। वैसे भी आप आओगे ना तो आपको लेट होने ही वाला है, क्योंकि मान लो एक दिन में पचास लोग, अभी तीन चार लोगों में चार पाँच घंटा जा रहे थे, एक ही दिन में पचास लोग जाएंगे तो सबको टोकन दिया जाएगा। ऐसा बोला गया ऑफिस में कि आप मंडे को, आप ट्यूसडे को, आप थर्सडे को, ऐसे करके आपका DOCUMENT VERIFICATION होने वाला है, ठीक है। तो जितना इन्फॉर्मेशन था देने का आपको दे दिए, आशा करते हैं कि आपको अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव हुआ होगा। अगर लगे कि इन्फॉर्मेटिव है तो चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो करना, और जीपीओ आओ जरूर भाई से मिलो, आप लोगों का इंतजार है, हम भी देखना चाहते हैं कि कितने लोग ज्वाइन करेंगे, क्योंकि दो सौ लोग बहुत हो जाते हैं, ठीक है। तो चलो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बाय, गुड नाइट, अच्छे से रहो, लेकिन हाँ डरो मत ज़्यादा, ग्रुप में इधर उधर कुछ भी सुन के, सब कुछ नॉर्मल चल रहा है, ठीक है, बाय।